स्वागत है आप सभी का हमारी चैनल पर इगनू के तरफ से आप सभी इस टूडेंट्स के लिए दो नोटिफिकेशन जारी किये गए है इस नोटिफिकेशन में क्या बताएगा है आपको इस वीडियो में पूरा डीटेल में जानने को मिल जाएगा तो वीडियो को बिना स्केप किये कंप्लीट जरूर देखिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल नोटिफिकेशन को जरूर अन कर लिजेगा ताकि इगनो के सभी अपडेट और नोटिफिकेशन आपको मिल सके तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले आप इगनो के ओफिशिल वेबसाइट पर आजाएंगे यहाँ पर आपको दिख जाएगा इंट्रेंस एक्जाम के लिए अपना ओन-लाइन रजिस्टेशन करवा सकते हैं तो अभी तक आपका रजिस्टेशन नहीं हुआ है तो उपर आई बटन पर वीडियो दे दिया है आप चाहे तो उस वीडियो को देखके अपना ओन-लाइन एंबिय और इंट्रेंस एक्जाम के लिए रजिस्टेशन करवा सकते हैं उसकवाद आप और नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको न्यूस एनट अनॉसमेंट वाले सेक्षन में यहाँ पर इस परकार से देखने को मिल जागा तो यहाँ पर आप इस बात का ध्यान रखें यहाँ पर जो है री एडमिशन के लिए बताय जा रहा है Re-Registration के लिए नहीं बताया जा रहा है Re-Admission और Re-Registration दोनों अलग-अलग होते है मान लिज़े कि आप एकनों से कोई भी course अपना complete कर लेते हैं जिसमें से आपका जो है एक या दो subject complete नहीं हो पाता है और आपका validity खतम हो जाता है तो इस situation में आपको Re-Admission लेना होता है जिसमें आपका validity आपके admission का validity एक या दो साल बढ़ा दिया जाता है इसे ही Re-Admission कहा जाता है तो आप 31 माई 2020 तक अपना Re-Admission करवा सकते है तो यहाँ पर आपको यहीं चीज बताया जा रहा है तो यहाँ पर एगनू के तरफ से जो भी नए update आते है जो भी नए notification आते है आपको हमारे चैनल के मादेम से इस सभी का information मिलता ही रहता है यह वीडियो आपके लिए काफी जादा helpful रहा होगा इस वीडियो को like और share जरू किजएगा और यहीं आपका कोई सवाल है तो आप comment box में पूछ सकते है या फिर आप हमसे instagram पर directly contact कर सकते है लिंक आपको वीडियो के description में मिल जाएगा और इसी परकार के और भी update के लिए हमारे चैनल के साथ बने रिएगा ताकि उन्हों के सभी update और notification आपको मिल सके जब तक के लिए take care